नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel FACT MASTER पर। दोस्तों आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ प्रमुख पुस्तकों को लेकर, जो इम्पोर्टेंट पुस्तकें हैं, लगभग सिक्सटी फाइव प्लस हैं, तो आप लोग जो है इनको लिख लीजिएगा, रट लीजिएगा। और तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों पहली जो पुस्तक है भागीरथी, वो लिखी है डॉक्टर स्वरूप सैलानी ने। दूसरी पुस्तक है how India manages its national security, ये अरविंद गुप्ता ने लिखी है। ओरिजिन ए नोबेल, ये लिखी है डैन ब्राउन ने। दोस्तों ये करंट की करंट से रिलेटेड पुस्तकें हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, और एग्जाम में इनमें से ही पुस्तक कोई ना कोई पूछी जानी है। काफ़ी स्रोतों के माध्यम से इनको कलेक्ट किया गया है, तो इस वीडियो को अंत तक देखें। दोस्तों अगली है Gandhi the years that change change the world, उन्नीस सौ चौदह, नाइनटीन फोर्टीन, नाइनटीन एटीन, ये लिखी है रामचंद्र गुहा ने। ये इंपॉर्टेंट पुस्तक है, याद रखिएगा। द बुक ऑफ डस्ट, ये लिखी है फिलिप पुलमैन ने। फिर दोस्तों अगली है चेंज मेकर्स। चेंज मेकर्स जो पुस्तक है ये लिखी है गायत्री रंगाचारी शाह और मल्लिका कपूर ने मिलकर के, ठीक है, चेंज मेकर्स याद रखिएगा। अगली है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक यहाँ पे हो जाती है क्योंकि ये अरुण जेटली ने लिखी है, Ganga Awahan the epic tale of a historic swim, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, अरुण जेटली जेटली ने लिखी है। गंगा आह्वान से याद आपको याद आ जाएगा कि ये पुस्तक अरुण जेटली ने लिखी है। चलिए आगे चलते हैं। व्हाट हैपेंड टू नेताजी, ये पुस्तक लिखी है अनुज धर ने, बहुत इंपॉर्टेंट है। Life on my terms, life on my terms ये लिखी है शरद पवार ने, जो एनसीपी के नेता हैं। अगली है राज टू स्वराज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लिखी है रामचंद्र प्रधान ने, याद रखिएगा, राज टू स्वराज रामचंद्र प्रधान। दोस्तों अगली जो पुस्तक है वो है the the untold Vajpayee politician and paradox, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, द अनटोल्ड वाजपेयी, इसको लिखा है उल्लेख एनपी ने, याद रखिएगा, ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं मार्क कर दे रहा हूँ जो जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रही हैं। अगली है दोस्तों इलेक्शन एटलस ऑफ इंडिया, ये लिखी है नसीम जैदी ने। फिर है दोस्तों a century is not enough, ये लिखी है सौरभ गांगुली ने, याद रखिएगा, a century is not enough. चलिए आगे चलते हैं।
और दोस्तों मैं पुस्तकों से रिलेटेड एक और वीडियो लेके आऊँगा जो वास्तव में जो एवरग्रीन पुस्तकें हैं जो लगातार पूछी जा रही हैं कई वर्षों से, उनका भी एक वीडियो जो है मैं लेके आऊँगा आप लोगों के लिए। अब दोस्तों अगली जो पुस्तक है वो है कड़वे वचन। ये तरुण सागर मुनि थे, जैन मुनि थे, इन्होंने लिखी है। इनका अभी हाल ही में जो है क्या क्या कहते हैं, देहांत हुआ था, याद रखिएगा, कड़वे वचन। बियॉन्ड 281 बियॉन्ड, ये लिखी है बीबीएस लक्ष्मण ने, जो क्रिकेटर थे, और ये इनकी आत्मकथा है, याद रखिएगा। हिसाब किताब, हिसाब किताब लिखी है अंजना सुखानी ने। चेरेवित चेरेवित ये लिखी है राम नाइक ने, जो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं, याद रखिएगा। Cheriwith Cheriwith. You can win you can achieve more, ये दो पुस्तकें हैं, ये शिव खेड़ा ने लिखी हैं। दोस्तों अगला है सेल आउट, ये लिखी है पॉल ब्यूटी ने। हिसाब किताब मैंने आपको बताया अंजना सुखानी ने लिखी है। फियरलेस इन अपोजिशन, ये पी चिदम्बरम ने लिखी है, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है, याद रखिएगा। Fearless in opposition, P Chidambaram. A brief history of seven killings, ये लिखी है मॉर्लन जेम्स ने। द रूल ब्रेकर्स, ये लिखी है प्रीति सिनॉय ने। The rule breakers. Moving on moving forward a year in office, ये बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है, इसको बिल्कुल याद रखिएगा। मूविंग शब्द आए तो आपको याद रखना है, वेंकैया नायडू ने लिखी है। Moving on moving forward a year in office, Venkaiah Naidu जो कि उपराष्ट्रपति हैं। दोस्तों अगले हैं सत्यम पारेख, इन्होंने लिखी है संगमरमर और द आयरन लेडी इंदिरा, दो पुस्तकें इन्होंने लिखी हैं, याद रखिएगा। संगमरमर, द आयरन लेडी इंदिरा, ये लिखी है सत्यम पारेख ने। डेमोक्रेसी ऑन द रोड, ये लिखी है रुचिर शर्मा ने, याद रखिएगा। अटल जी ने कहा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रजेंद्र रेही ने लिखी है, अटल जी ने कहा। दोस्तों अगली है development dynamics of a Himalayan state, development dynamics of a Himalayan state, ये पुस्तक लिखी है प्रोफेसर आर आर नौटियाल और राजलक्ष्मी दत्ता ने, याद रखिएगा। फिर दोस्तों अगली है fear Trump in the White House, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है, बॉब वुडवर्ड ने लिखी है, ये करंट की बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है, याद रखिएगा। Fear Trump in the White House, Bob Woodward. अगली है दोस्तों सी प्रेयर, ये लिखी है खालिद होसैनी ने, सी प्रेयर खालिद होसैनी, याद रखिएगा। दोस्तों इसमें जो पुस्तकें हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, और इन्हीं में से जो है ये करंट की जो बुक्स हैं इन्हीं में से जो है अगर बुक्स पूछी जाएंगी, पिछले जो पेपर में लगभग, अ, शायद दो, अ, पुस्तकें पूछी गई थी, दो नंबर की, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं यहाँ पे पुस्तकें, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो था, इस वजह से मैंने इस वीडियो को सबसे पहले बनाया है। ठीक है, अगली है रेड बर्ड, ये लिखी है एम डी हनीफ ने। फिर है द गोल्डन हाउस, ये लिखी है सलमान रुश्दी ने। मन की बात राजेश जैन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मन की बात याद रखिएगा, राजेश जैन। यहाँ पे दो पुस्तकें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, मन की बात राजेश जैन ने लिखी है और एग्जाम वॉरियर ये नरेंद्र मोदी की है, याद रखिएगा कि ये अभी, अ, जो है पिछले दिनों चर्चा का विषय रही थी ये पुस्तक एग्जाम वॉरियर, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने जो है अपने भाषण में कहीं पे जो है इसका जिक्र भी किया था, इस वजह से ये काफ़ी फेमस हुई थी। तो आपको याद रखना है एग्जाम वॉरियर्स नरेंद्र मोदी ने लिखी है, मन की बात राजेश जैन ने लिखी है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। दोस्तों अगली है वन इंडियन गर्ल, ये लिखी है चेतन भगत ने। गांधी जी इन चंपारण, ये लिखी है दीनानाथ गोपाल तेंदुलकर ने, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, याद रखिएगा। The three mistakes of my life, ये चेतन भगत ने लिखी है। फाइव पॉइंट सम वन भी चेतन भगत ने लिखी है। काफ़ी पुस्तकें हैं जो चेतन भगत की काफ़ी फेमस रही हैं, वो आपको पता होंगी। और अगली है दोस्तों द डार्केस्ट डार्क, ये लिखी है क्रिस टेडफील्ड ने। The darkest dark Chris Tadfield, याद रखिएगा। The best mistake of my life, ये लिखी है संजय खान ने। बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा, द थ्री मिस्टेक्स की अगर बात आए तो Chetan Bhagat, the best mistakes की अगर बात आए तो संजय खान, याद रखिएगा। The best mistakes mistake of my life लिखी है संजय खान ने। दोस्तों अगली बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है साइबर पाठशाला, ये तरुण विजय ने लिखी है। द इमरजेंसी, ये लिखी है सूर्य प्रकाश ने। विलियन एज एनफ, ये लिखी है अशोक गुप्ता ने। दोस्तों अगली है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, Hema Malini beyond the dream girl, Rajkamal Mukherjee, कहीं कहीं पे जो है राम कमल मुखर्जी भी लिखा हुआ है, याद रखिएगा। Hema Malini beyond the dream girl. अगली दोस्तों है फॉल्ट लाइन, ये बहुत इंपॉर्टेंट, अ, पुस्तक है, ये पूछी जा सकती है, ये रघुराम राजन ने लिखी थी जो पिछ-, पिछले गवर्नर थे। ठीक है, फॉल्ट लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, फॉल्ट लाइन रघुराम राजन। दोस्तों अगली है the Heartfulness way, the Heartfulness way, ये लिखी है कमलेश डी पटेल और जोशुआ पोलक ने मिलकर के। आपको याद रखना है Kamlesh D Patel, the Heartfulness way. Speaking, speaking truth to power, ये पी चिदम्बरम की एक बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है, स्पीकिंग ट्रुथ टू power a wasted hour, ये लिखी है जेफरी आर्चर ने। ए वेस्टेड आवर ये जेफरी आर्चर ने लिखी है। नयनम इदम धनम नरेंद्र मोदी द्वारा लिखी है, एक एग्जाम वेरियल लिखी है इन्होंने, और ये लिखी है नयनम इदम धनम, याद रखिएगा ये पूछी जा सकती है, नरेंद्र मोदी ने लिखी है। द टू फैक्टर ये लिखी है सुभाष चंद्रा ने, द टू फैक्टर आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है द टू फैक्टर। तो नयनम इदम धनम नरेंद्र मोदी, बिल्कुल याद रखिएगा, पूछा जा सकता है अगले पेपर में। तो दोस्तों चलते हैं आगे, कुछ और पुस्तकें उनको भी देख लेते हैं। दोस्तों अगली पुस्तक है टू जी सागा अनफोल्ड्स, ये लिखी है ए राजा ने। ए राजा जो टू जी घोटाले में जो है जेल गए थे और वहीं पे शायद इन्होंने ये पुस्तक लिखी, याद रखिएगा, two G saga unfolds. The art of the deal, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, ये लिखी है डोनाल्ड ट्रंप ने, जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं। The art of the deal, pathways to greatness, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने लिखी है, pathways to greatness. Half girlfriend Chetan Bhagat की है, आप लोग जानते ही होंगे। अगली है collective choice and social welfare, collective choice and social welfare ये लिखी है अमर्त्य सेन ने। एज एंगेस्ट ऑड्स, ये भी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, ये सानिया मिर्जा ने लिखी है, एज एंगेस्ट ऑड्स, याद रखिएगा। दोस्तों अगली पुस्तक है बॉर्न अगेन द माउंटेन, ये पहले इन्होंने लिखी थी, ये करंट की नहीं है, पिछले साल पिछले साल की है, 2017 की है। आ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अरुणिमा सिन्हा ने लिखी है, बॉर्न अगेन द माउंटेन। फिर दोस्तों अगली पुस्तक है the the dramatic decade the Indira Gandhi years, ये प्रणब मुखर्जी ने लिखी थी लिखी है, जो पिछले राष्ट्रपति थे। The dramatic decade the Indira Gandhi Gandhi years, Pranab Mukherjee. अब एक बार मैं रिव्यू में आपको ले चलता हूं, जो इंपॉर्टेंट पुस्तकें हैं उनको फिर से आपको बता देता हूं। दोस्तों जो मैं पुस्तकें बता रहा हूं उनको बिल्कुल रट लीजिए। Gandhi the years that change the world 1914-1998, Ramchandra Guha, याद रखिएगा। और फिर दोस्तों ये गंगा आह्वान the epic tale of a historic swim Arun Jaitley की है। और what happened to Netaji Anuj Dhar की है। Life on my term terms Sharad Pawar, Rashtra Swaraj Ramchandra Pradhan. The untold Vajpayee Ullekh NP, याद रखिएगा। A century is not enough Sourav Ganguly. Matoshree Sumitra Mahajan. Rekha the untold story Yasir Usman. The people's Rashtrapati doctor APJ Abdul Kalam, S M Khan. जंगल स्वच्छ जंगल की कहानी दादी की जुबानी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर मधु पंत।
ये कुछ पुस्तकें हैं, शायद मैंने नहीं बताई, मैं बता देता हूँ आपको। Matoshree Sumitra Mahajan, Rekha the untold story, Yasir Usman, deterioration in higher education, Kanhaiya Prasad Sinha, the people's Rashtrapati doctor APJ Abdul Kalam, S M Khan. और अगली दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्वच्छ जंगल की कहानी, दादी की जुबानी, डॉक्टर मधु पंत। फिर है खुल्लम खुल्ला, ऋषि कपूर अनसेंसर्ड, ऋषि कपूर और मीरा नायर ने लिखी है खुल्लम खुल्ला, याद रखिएगा। M S Swaminathan, the quest for a world without hunger, ये लिखी है एम एस स्वामीनाथन ने, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है। Childhood nostalgia and triggering tales, ये लिखी है ए पी माहेश्वरी ने। Indira Gandhi a life in nature, Jairam Ramesh की है, इंपॉर्टेंट है। Veerappan changing the brigade, Vijay Kumar ने लिखी है। Indian railway the weaving of a national tapestry, ये लिखी है विवेक देबराय, संजय चड्ढा और विद्या कृष्णमूर्ति ने मिलकर। दोस्तों अगली है होम ऑफ द ब्रेव, ये लिखी है Nitin A Gokhale, brigadier S K Chatterjee ने। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तकें हैं। तो दोस्तों इसमें लगभग 65 पुस्तकें थी, वो मैंने आपको बता दी। एक बार फिर से देख लीजिए आप, मैं रिव्यू में लेकर चलता हूँ आपको। कड़वे वचन तरुण सागर ने लिखी है, beyond 21 B V S Laxman, you can achieve more you can mean Shiv Khera की है, सेल आउट पाल ब्यूटी की है, a brief history of seven killing Marlon James की है, संगमरमर द आयरन लेडी इंदिरा ये सत्यम पारिक की है, डेमोक्रेसी ऑन द रोड ये रुचिर शर्मा की, अटल जी ने कहा ये ब्रजेंद्र रेही की है, fear Trump in the White House ये बॉब वुडवर्ड की है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, और इसमें जो पुस्तकें हैं ये आप नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तकें हैं। तो दोस्तों यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.